इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं flipkart का address change kaise kare. दोस्तों अगर आप भी flipkart से कोई भी सामान ऑर्डर करते हैं तो यहां पे आपका address काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपने यहां पे गलत address डाल रखा है तो आपका सामान कहीं और पे भी जा सकता है, इसीलिए अपना address को चेंज करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको नहीं मालूम है flipkart का address कैसे बदला जाता है, कैसे चेंज किया जाता है, तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो अपना flipkart का address को चेंज करने के लिए, बदलने के लिए सबसे पहले आपको flipkart एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। चलिए यहाँ पे हम flipkart एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पे flipkart को जैसे आप ओपन कर लेते हैं, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। आप होम पेज पे पहुँच जाइएगा। अब यहाँ पर आने के बाद अपना जो है address को चेंज करने के लिए आपको अकाउंट का जो ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर अकाउंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप अकाउंट वाले ऑप्शन पे आ जाते हैं, आपको काफ़ी सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऊपर के साइड में। आपको हल्का नीचे के साइड में आना है। जैसे आप नीचे के साइड में आते हैं तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है अकाउंट सेटिंग के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेव address, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर लेते हैं, पहले से कोई address अगर आपका सेव होता है flipkart के अंदर तो यहाँ पे नीचे के साइड पे देखने को मिल जाता है। आपको अपना address को चेंज करना है, डिलीट करना है पुराना वाला address को, तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर दीजिए, रिमूव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको और ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आपका पुराना वाला address यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। थ्री डॉट पे क्लिक करना है, रिमूव पे क्लिक करना है और ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस प्रकार से पुराना address यहाँ पे सक्सेसफुली डिलीट हो जाएगा। अब यहाँ पे मुझे अपना address को चेंज करके नया वाला डालना है, तो यहाँ पे सिंपली हम एड ए न्यू address पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर डालने के लिए बोला जाएगा। नंबर सेकंड पे डाल दीजिएगा। ऊपर के साइड में आपको नाम डालने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पे आप अपना नाम डाल दीजिए। नाम डालने के बाद नीचे के साइड में पिन कोड लिखा हुआ है, तो आपका जो एरिया का कोड होता है, पिन कोड आपके आधार कार्ड पे भी लिखा होता है, ये वाला पिन कोड यहाँ पे आपको डाल देना है। पिन कोड डालने के बाद आपको यहाँ पे स्टेट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए। हम यहाँ पे बिहार सेलेक्ट कर लेते हैं। सिटी में क्लिक करके आप अपना शहर सेलेक्ट कर लीजिए। हम यहाँ पे सीतामढ़ी सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे हाउस नंबर पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करके आपको अपने गली का नाम डाल देना है। गली का नाम डालने के बाद आपको जो है एरिया का नाम डाल देना है। तो यहाँ पे आप अपने मोहल्ला का नाम डाल दीजिए। तो यहाँ पे मैंने अपने एरिया का नाम डाल दिया। नीचे के साइड में आपको आना है। आपके सामने दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। पहला है होम का, दूसरा है वर्क का। होम का मतलब ये होता है किसी भी समय आपका सामान आपके घर पे पहुंच जाएगा। अगर आप जो है दुकान पे रहते हैं तो यहाँ पे वर्क पे क्लिक करके आप अपना टाइमिंग सेट कर सकते हैं सामान पहुंचाने का। हम यहाँ पे होम पे क्लिक कर देते हैं।
उसके बाद सिंपली आपको सेव address का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपको अपना address नहीं मालूम है तो यहाँ पे एक ऑप्शन है यूज़ माई लोकेशन, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, टर्न ऑन पे क्लिक कर दीजिए। टर्न ऑन पे क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक अपने हिसाब से ये आपका address यहाँ पे सेट कर देगा। कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए, आप अभी जहाँ पे हैं वहाँ का address ये खुद ब खुद सेट कर देगा, ठीक है। अब यहाँ पे सिंपली आपको सभी काम करने के बाद सेव address पे क्लिक कर देना है और इस प्रकार से आपका जो है address flipkart के अंदर सेव हो जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।